श्री शिवाय नमस्तों भ्याय नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल पूजा और उपाय में दोस्तों आ गई है एकदशी कीति थी पांच तारीकों है पाप मोचनी एकदशी चुकि सबी पापों से आपको मुक्त करवाती है इस दिन विशेश उ आपको पूरा प्रयास करेंगे एक बार करके जरूर देखियेगा अपने परिवार की उन्नती तरक्की और सभी जो भी दुख परिशानिया है कस्टों को दूर करने के लिए बहुत ही शुब दिन है एकदशी का दिन आ जाते हैं अपने सबसे पहले उपाय पर छोटा सा बढ़ेंगे कभी उन्हें पलट कर पीछे मुर्गर नहीं देखना पड़ेगा आगे ही पढ़ते जाएंगे रास्ते आगे के खुलते चले जाते हैं भाग की चमटने लगते हैं घर में मातलक्षमी कवास होने लगता है धन्समपदा आती है सुख सम्रिद्धी वैभाता है उपाय को करने से चोटा सांसा उपाय है बस इसको शाम के समय करना है एक अदशी के दिन करना क्या है आपको थोड़ा सा हल्दी लेनी है जैसे एक चुटकी सुखी वी गार्थ जो आती है गार्थ लेकर कि उसकी एक चुटकी हल्दी पीस करके बना लेनी है अगर गार्थ न अहींते हैं विस्ट मों मजड़ी तो तुरस सब्सक्राइब दक करता है वोड़ों ओसी माता से पर शलदेना पहुंगी चांडी हमाम यह जो करना हें वहां महें tiasta ते वासुदेवाय कहते हुए तुलसी को छूना नहीं है कदशी के दिन थोड़ा सा दूरी पर ही रख दिया और उसके उपर आपको दोनों गूलबाती के दूपक रखने हैं उस हल्दी के उपर और पजलित कर देने हैं जो दोनों दीपक आपने जलाए हैं वो किस के लिए ए हमारे गरिवार में आपका वास बना रहे आशिरवात दीजिए आपका कृपा द्रस्त्री हमेशा बरस्ती रहे सुख समरिधी का वासु परिवार के लोग आगे बढ़ते रहे पूरे परिवार के लिए आपको ये काम ना करनी है छोटा सा उपाय है आसान सा काम है आपको कर भी काम हो जैसे अगर आप डॉक्टर के आ जा रहे हैं तो आप चाहेंगे कि हमारी रिपोर्ट जो है वो सब मतलब अच्छे से आए कि उसमें कोई बीमारी कुछ ऐसा न निकले या बीमारी के लिए दिखाने जा रहे हैं तो सब सही सही आ जाए रिपोर्ट ऐसी सब काम ना कर रहे हैं यह काम सिद्ध हो जाए वो मनोकाम न kalian हो जाए ठीक है कारी सिद्धी के लिए आपको यह उपाय करना चाहे वो बीमारी है यह नौकरी ओप्याओ्पार संबंधी और चाहते हैं कैसा वी काम में आप सफलता जाहते है तो फिर आपको इस लेंदाई कर ना के कुछ द लेना है साथ ही साथ ताम एक पात्र में एक लुटा जल अपने घर से लेना है यूपाई आप सुबा चाहे तो सुबा करें, शाम जाहें तो शाम करें ले करके चले जाना है शिव मंदर शेवलिंग के पास में जब वहां पहुंच जाएंगे तो सबसे पहले उत्तर दिशा की तरफ मो करके खड़े हो जाना है और एक लोटा जल जो ले करके गए हैं वो आपको चड़ा देना है चमपेश्वर महादेव का नाम लेते हुए किसका चमपेश्वर महादेव का नाम लेते हुए इसमारण करते हुए एक लोटा जल सबसे पहले चड़ा देना है उसके बाद जो गेहूं आप ले करके गए हैं वो भी आपको सीधे शिबलिंग के ऊपर वो गेहूं चड़ा देना है श्री शिवाय नमस तुभ्यम या हर हर महादे ओम नमस शिवाय कहते हुए चड़ा दिया अंत में जो भी आपकी कामना है मनो कामना है कारे सिध्धी के लिए जिस भी चकारे के लिए आप यी उपाय कर रहे हैं कि ये काम हमारा शिद्ध हो जाए इस पाम में सफलता मिले ये काम अच्छे से निपट जाए ऐसे आपको प्रारथना करनी है चोटा सा उपाय है एक अधिशी के दिन शाम को आप ये कर लेंगे तो बहुत ही लाब होता है आते हैं अपने अगले और तीसरे उपाय पर ये उपाय है अगर आप घर में किसी की आयू बढ़ाना चाहते हैं किसी की या फिर बच्चे की हो गई बड़े की हो गई कि हमारा बच्चा आगे बढ़े, तरक्की करे, उसकी आयू लंबी हो, स्वस्थ जीवन हो उसके लिए करना चाहते है या फिर पूरे परिवार के सदस्यों के लिए चाहते है कि उनका स्वस्थ रहें सभी और आगे बढ़े, साथी साथ उनकी आयू में व्रिद्धी हो काने के लिए आपको पाय करना चाहिए अपने परिवार में पाउच में एपकेर में जाता है भस्म याँ मन कुछ जाता है कि अब एक धतूर यह आपको पूल पते को दुकान की दुकानों पर मिल जात recipe एक धतूरा ले लेना है लपेट लेना है लपेटने आपको पूरे गर में अच्छी प्रकार से घूमोणा है हर जगह पर आपको भूमना है और अपने जो भी आपका गोत्र है आपके परिवार का उसको उसमरण करना है गोत्र का सदस्यों का नाम भी आप चाहे तो सदस्यों का नाम ले सकते हैं या किसी एक के लिए कर रहा है तो उसका नाम और गोत्र बोल सकते हैं तो सभी सदस्यों का मदिर में आप चले गए तो सबसे पहले आपको एक लोटा जलशी शिवाय नमस तुभ्यम कहते वे चड़ा देना है उसके बाद जो आप धतूरा लेकर के गए हैं वो धतूरा भी आपको शिवलिंग के ऊपर आपको चड़ा देना है रखना है बस एक नियम का ध्यान रखना ह कूँअ को है। तुमरों पूमारों अपने लाहिए और आपकी तरफ नूफके के लुदंम आपके सोलों टिंटारफ मैंता प्रेंस ब्र 기본 Partners .... चाहिए। आप अज्ला मैं चाहा ले लाहिए। दोस्तों इस वीडियो में आपको तीन उपाय बताए हैं बहुत चोटे-चोटे से आसान से उपाय हैं एकादशी के दिन करने हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट बॉक्स में शी शिवाय नमस ज़रूर लिखे इन उपायों के करने से आपके अलग-खलग समस्याओं के उपाय हैं जो आपको असाल लगे वो उपाय करके ज़रूर देखिएगा अपनी समस्या से संबंधित उपाय आप सभी को एकादशी की बहुत-बहुत श्रुक्वाम नाय भगवान भोलेनात विश देवाई श्री शिवाई नमस्तु भ्यम हर हर महादेव